ये रात के टाइम में ज़्यादा दिखने के लिए मिलता है। तो दोस्त नमस्कार दोस्त, और मैं अमित, आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल poultry Knowledge पर स्वागत है। तो दोस्त अगर आप auto drinker इस्तेमाल कर रहे और वो भी आपका फार्म में डेढ़ साल या फिर दो साल पुराना हो गया, तो आपको ये जो चीज़ मैं दिखा रहा हूँ ये आपको दिखने के लिए मिले मिल जाएगा। हर दिन एक drinker में ऑटोमेटिक पानी नीचे गिरता है। तो इसका जो कारण है, इसका कारण भी मैं बताऊंगा इस वीडियो पे, और इसको मैं रिपेयर करके दिखाऊंगा कि किस तरह से आप इसको रिपेयर कर सकते हो, क्योंकि इसका रिपेयर करने का जो मटेरियल्स लगता है वो तो आपको सात या तो फिर आठ रुपये में ख़रीदना पड़ता है। लेकिन मैं एक चीज़ आपको बताऊंगा इस वीडियो पे, जिससे आप ये जो auto drinker है इसको आप रिपेयर कर सकते हो। ये जो प्रॉब्लम आपको पता चलेगा, ये प्रॉब्लम डेफिनेटली आपको देखने के लिए मिल जाएगा और ये प्रॉब्लम नहीं होगा। और वो जो मैं रिपेयर करूँगा वो एकदम घरेलू मटेरियल से इसको मैं रिपेयर करके आपको दिखाऊंगा। तो दोस्त ये जो आप देख पा रहे हैं ये है मतलब एक drinker का अंदर का मैकेनिज़्म। तो इसमें ये ख़राबी आ जाता है, तो इसको मैं रिपेयर करके दिखाऊंगा। तो मैं इसलिए एक ठो जो अंदरूनी सिस्टम है इसको मैं खोल लिया। तो चलिए मैं इस वीडियो पे इसको टोटल खोल के और आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से इसको रिपेयर किया जाता है। और दोस्त मैं ये भी बताऊंगा कि किस कारण से जो नया drinker है उसमें ये प्रॉब्लम ज़्यादा आता है, और एक बार आप अगर रिपेयर कर देंगे तो उसमें उतना प्रॉब्लम बाद में नहीं हो सकता। और ये मेरा गारंटी है, आप डेफिनेटली ये करके देखिएगा तो इसमें नेक्स्ट में और कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा। और दोस्त ये एक्चुअली होता है इस कारण से, जैसे ही हम लोगों का बैच जो होता है, बैच ख़त्म होने के बाद जो हम एसिड दे के पाइप क्लीनिंग करते हैं, तो उस टाइम पे पाइप क्लीनिंग ज़्यादा टाइम रहने से इस अंदरूनी सिस्टम के अंदर, तो आपको पता है कि पानी तो इसको प्रेस करने के बाद ही आता है और प्रेस ऑटोमेटिक ही होता है drinker का वेट के हिसाब से। और अंदरूनी जो एक वाशर होता है तो वो फैल जाता है, वो ख़राब हो जाता है, तो उसका लीकेज से ये पानी कंटिन्यू गिरता है। और अगर मान लीजिए कि ये ऐसे पानी अगर आपका फार्म में दिन ब दिन गिरेगा तो नीचे का जो लीटर है वो पूरा भीग जाता है, लीटर ख़राब हो जाता है। तो ये सिस्टम आपको डेफिनेटली तुरंत रिपेयर करना पड़ेगा, जाके ये जो प्रॉब्लम है जाके ना हो। तो चलिए दोस्त मैं इसको खोल के आप लोगों को दिखाता हूँ कि किस तरह से इसको रिपेयर किया जाता है। चलिए तो दोस्त, इसको आपको पहले इस तरह से खोलना है और इसको निकलना है। और यहाँ पे देखिएगा, एक तो रबर रहता, एक तो वाल्व रहता, एक जो ट्यूब लेना है, जो व्हीकल का है, बड़ा व्हीकल का, कार का एक ट्यूब आपको लेना है। तो इसको आपको पहले माप से काट लेना है। मतलब लीजिए आप पचास तो करने वाले हैं तो फिफ्टी पीस के लिए आपको पहले इसको इस तरह से काट लेना है। इसको काटने के बाद इसको ठीक तरह से काट लीजिए और इसको अभी आप छोटा छोटा टुकड़ा में काट लीजिए। मैं एक टुकड़ो काट के आपको दिखाने वाला हूँ कि किससे इसको मैं इस्तेमाल करेंगे वाशर के हिसाब से। तो दोस्त, यहाँ को पहले थोड़ा सा छील लीजिए, राउंड कर लीजिए और ये आपको जो बाद में एसिड या तो फिर कुछ पाइप क्लीनिंग अगर कुछ इस्तेमाल करेंगे तो इसको ये जो वॉशर मैं बना रहा हूँ ये ख़राब नहीं होता है। तो आप करके एक बार देखिए, ये बहुत ही काम का चीज़ है। नया वॉशर सात आठ रुपये में लगाएंगे फिर भी वो ख़राब हो जाता है। तो इसका जो नाप है आप एक बार माप लीजिए। एक को ऐसे करके आप नेक्स्ट जो बनाएंगे इसके हिसाब से बना सकते हो। तो इसको और थोड़ा सा छोटा कर लेना है और इसको आप इस तरह से पकड़ना पड़ेगा। इस तरह से पकड़ने के बाद एकदम मिडिल पे दो टो छेद बना लीजिए। पूरा नहीं काटना है, जस्ट दो टो छेद बना लीजिए। और अभी इसको आप अंदर घुसाइए तो ये घुस जाएगा और कुछ परेशानी नहीं होगा। ये घुस गया तो इसको यहाँ पे जाम कर दीजिए। और इसको एक बार जाम करने के बाद यहाँ पे साइड का जो मटेरियल्स आप देखेंगे कि थोड़ा बहुत करके रह गया, उसको ठीक तरह से काट लीजिए।
ये अगर एक बार आप कर देंगे तो आपका जो auto drinker है ये सालों से चलेगा और इसमें पानी का लीकेज नहीं होगा। और जो नया वाला मिलता है सात आठ रुपया करके, तो मान लीजिए अगर आपको 100 पीस auto drinker का ये ख़रीदना है तो सात सौ आठ सौ रुपया खरीद खर्चा हो जाएगा। तो आप एक्स्ट्रा टाइम में ये आराम से कर सकते हो। तो ये मैं ऑलरेडी सभी में कर लिया और आपको दिखाने के लिए एक बना रहा हूँ, जाके आपको पूरा पता चले। और दोस्त इसको ठीक तरह से काटने के बाद इधर भी जो एक्स्ट्रा रह गया इसको इस तरह से काटना होगा। इसको ठीक तरह से काट लीजिए। यहाँ पे थोड़ा सा रह गया, बस हो गया काम। और आप इसको अभी यहाँ पे इंस्टॉल कर दीजिए। तो ये जो आप इस्तेमाल करेंगे ये एसिड से भी ख़राब नहीं होगा, कभी भी पानी का लीकेज नहीं होगा इसमें। ऐसा मैं करके देखा हूँ और ये एक बार आप भी करके देखिए, इसमें कोई परेशानी की बात नहीं है। जस्ट आपको ये लगेगा एक तो जो बड़ा व्हीकल है या तो फिर कार है, जो मालवाही ट्रक है, तो इसका जो ट्यूब होता है इसको आप इस्तेमाल करना है और इसको अंदर घुसा दीजिए, ऐसे भर दीजिए अंदर, बस ये एक बूंद भी पानी इसमें नहीं गिरेगा। और दोस्त बहुत सारे ड्रिंकर्स में ऐसा भी होता है कि ऊपर से धीरे धीरे यहाँ से धीरे धीरे पानी निकलता है, तो इसको लिए मैं ये जो वाशर है ये वाशर खरीद के रखे हूँ। अभी भी एक ठो नहीं लगाया क्योंकि यहाँ का जो लीकेज है ये बहुत ही कम होता है, लेकिन यहाँ का जो लीकेज है ये हंड्रेड परसेंट आपको देखने के लिए मिलेगा। आपका लीटर ख़राब हो जाता है तुरंत, तो ये एक ही कारण है। इसको आप एक्चुअली रात के टाइम में ज़्यादा पानी निकलता है, इसका कारण भी मैं आपको बोल देता हूँ। अभी दिन के टाइम में पानी का कंजम्पशन थोड़ा सा ज़्यादा रहता है, ये आपको पता है, और चीक्स जो है कंटिन्यू पानी पीता है, तो इसका कारण से यहाँ का जो लीकेज का एक्स्ट्रा पानी है वो चिक्स पी जाता, और जैसे ही रात हो जाता है पानी का खपत थोड़ा सा कम होता है और ये drinker जो है drinker का लेवल भर्ती हो जाता है, फुल हो जाता है, तो उससे पानी निकलता है। तो ये रात के टाइम में ज़्यादा देखने के लिए मिलता है। तो दोस्त मैं इसी के साथ समाप्त करता हूँ ये वाला वीडियो। वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए और नहीं लगे तो प्लीज़ डिसलाइक कीजिए और आप शेयर कीजिए, आपका जो व्हाट्सएप ग्रुप है वहाँ पे शेयर कीजिए, जाके हर poultry फार्मर भाई को मेरा ये सूचना मिल सके, उसका लाभ हो सके। धन्यवाद।